Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश की राजनीतिक गतिविधियां किस तरह से आगे बढ़ रही है। पिछले करीब एक महीने से आप लोग देख रहे होंगे हिमाचल प्रदेश वैश्विक न्यूज़ चैनलों में भी अपनी राजनीतिक घटनाओं के कारण काफ़ी सुर्खियों में है। जैसा कि आपको ज्ञात है कि हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में 27 फरवरी 2023 को जो राज्यसभा के लिए चुनाव होने थे, उसके बाद हिमाचल प्रदेश की राजनीति की परिस्थितियां धीरे धीरे सुर्खियों का कारण बनती गई। इस वीडियो में हम ब्रीफली समझेंगे, जीरो से शुरू करेंगे और टॉप तक आपको समझाएंगे कि हिमाचल प्रदेश की विधानमंडल क्या है, किस तरह से काम करती है, कितनी यहाँ पे सीट्स है और वर्तमान में राजनीतिक घटनाएं किस तरह से आगे बढ़ रही है। दूसरी तरफ अठारहवीं लोकसभा के चुनाव भी प्रस्तावित है। हिमाचल प्रदेश से चार सीटें आती है। इन चार सीटों का इतिहास भी हम यहाँ पर समझेंगे। निश्चित तौर पर इस बार आपको कोई ना कोई प्रश्न हिमाचल प्रदेश के विधानमंडल से जरूर देखने को मिलेगा। तो आइए सबसे पहले हम आपको बता दें तो हिमाचल प्रदेश की विधानसभा है उसमें जो कुल सीट्स है वो ट्वेंटी सिक्सटी एट है। देखिए सिक्सटी एट सीट्स है और हमारे विधानमंडल में सिर्फ एक ही सदन है। आप लोग देखते होंगे, जैसे आप बिहार की विधानसभा को ले लीजिए, वहाँ पर भी जो इनका विधानमंडल है उसमें दो हाउसेज, एक लोअर है एक अपर है। तो वहाँ पे क्या होता है, जो जनता के द्वारा चुना जाता है, जैसे हमारी लोकसभा होती है इसी तरह से यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, दूसरी हाउस को कहा जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर्स होते हैं प्रत्यक्ष चुनाव से लोगों के द्वारा सीधे चुने जाते हैं, और जो स्टेट ऑफ काउंसिल होती है उसमें देखिए अप्रत्यक्ष रूप से लोगों को चुना जाता है। तो हिमाचल प्रदेश में एक सदनीय विधानमंडल है जिसे लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं। हमारे यहाँ पे पूरे हिमाचल प्रदेश की यदि बात करें तो अड़सठ हमारे यहाँ पर सीट्स है, पूरे हिमाचल को अड़सठ सीट्स में बांटा गया है। तो वर्ष 2022 में इन अड़सठ सीट्स के लिए चुनाव होते हैं और यदि इन चुनावों की बात करें तो कांग्रेस पार्टी को 40 सीटें, भारतीय जनता पार्टी को 25 सीटें प्राप्त हुई थी। आ, इस हिमाचल प्रदेश के विधानमंडल में सत्ता बनाने के लिए 35 सीटों की आवश्यकता होती है, जिसकी 35 सीटें आ जाती है उसकी ये सरकार हिमाचल प्रदेश में बन जाती है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कांग्रेस का आंकड़ा 40 था, तो निश्चित तौर पे यहाँ पे कांग्रेस की सरकार बनती है। हिमाचल प्रदेश की नदौन विधानसभा से संबंध रखने वाले श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू इस सरकार के मुख्यमंत्री बनते हैं। दूसरी तरफ देखिए, दूसरे नंबर पे जो पार्टी रहती है भारतीय जनता पार्टी, तो इनकी यदि आप बात करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को 25 सीटें मिलती है और इन 25 सीटों में यदि आप देखेंगे तो जो पूर्व में मुख्यमंत्री थे जयराम ठाकुर जी, जिनका संबंध मंडी जिला से है, उन्हें लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनाया जाता है।
तो अब आप कंपैरिजन करेंगे यहाँ पे वोट परसेंटेज का, जिस विधानसभा में वोट परसेंटेज हुई थी तो एक परसेंट से भी आ, कम वोटों से भारतीय जनता पार्टी सत्ता से बाहर हुई थी। और ये देखिए लोकतंत्र में कोई मैटर नहीं करता है कि आपको एक परसेंट है, आप एक वोट से भी अपनी सरकार बना सकते हैं और गिरा सकते हैं। तो एक परसेंट से भी कम वोट भारतीय कांग्रेस पार्टी की फेवर में बड़े बने थे, पड़े थे और कांग्रेस पार्टी की सरकार यहाँ पर बनी थी। अब देखिए सब कुछ यहाँ पे बिल्कुल ठीक चल रहा था, सरकार का कार्यकाल चौदह पंद्रह महीने का हो गया था। लेकिन उसके बाद सताईस फरवरी की यदि आप बात करेंगे तो सताईस फरवरी को हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा की एक सीट खाली होती है, जिस सीट पर पहले जो वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष है जगत प्रकाश नड्डा जी, जिनका संबंध हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिला से है, तो उनकी सिक्स ईयर का जो टेन्योर रहता है राज्यसभा का वो पूरा हो जाता है, तो सीट वेकेंट होती है। तो देखिए जिस दल के पास बहुमत होता है तो उसी दल का नेता अक्सर चुना जाता है राज्यसभा के लिए, क्योंकि जब जेपी नड्डा जी चुने गए थे तो उसमें जयराम जी हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री थे, बीजेपी के सरकार थे, तो सीधे चुने गए थे। तो अब देखिए सत्ताईस फरवरी 2024 को क्या होता है हिमाचल प्रदेश की राजनीति में। कांग्रेस के छः विधायक, इन छः विधायकों को आप यहाँ पे देख लीजिएगा। ये जो छः विधायक थे कांग्रेस के, इन्होंने क्या किया, जो कांग्रेस के उम्मीदवार थे उनके पक्ष में वोट ना करते हुए बीजेपी के उम्मीदवार थे हर्षमर्द हर्षवर्धन महाजन जी, उनके लिए इन्होंने वोट किया। इनके साथ में तीन निर्दलीय जो विधायक है हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में, उन्होंने भी वोट किया। और इस तरह से जो कांग्रेस का प्रत्याशी था उनकी हार होती है। और देखिए हार भी कैसे होती है, यहाँ पे आपको एक बात और समझनी चाहिए। देखिए दोनों तरफ क्या होता है, भाजपा के पास आपने देखा होगा पच्चीस इनके अपने विधायक थे, छः कांग्रेस के यहाँ पे आ जाते हैं, तीन निर्दलीय आ जाते हैं। तो ये आंकड़ा यदि आप देखेंगे थर्टी फोर पहुँच जाता है, कांग्रेस के पास भी थर्टी फोर थे, तो यहाँ पे देखिए मैच टाई हो जाता है। लेकिन बाद में देखिए एक पर्ची का सिस्टम होता है, उस पर्ची के सिस्टम से हर्षवर्धन महाजन यहाँ पर विजयी घोषित किए जाते हैं और वो राज्यसभा के लिए हिमाचल प्रदेश से छः वर्ष के लिए चुन के चले जाते हैं। तो देखिए उसके बाद धीरे धीरे परिस्थितियां हिमाचल प्रदेश से बदलती गई। उसके बाद 29 फरवरी, इस बार लीप वर्ष है, तो 29 फरवरी को क्या हुआ, जो हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के अध्यक्ष है आ, कुल कुलदीप सिंह, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो कांग्रेस के छः विधायक थे जिन्होंने अगेंस्ट वोटिंग की थी, इनकी सदस्यता को निरस्त कर दिया गया। इन छः विधायकों के विधानसभा के नाम भी आपको पता होने चाहिए कहाँ कहाँ से है, तो पहले इन चीज़ को समझ लीजिएगा। इसमें देखिए जो सबसे मजबूत नेता थे श्री सुधीर शर्मा जी, कांग्रेस के टिकट पर धर्मशाला से जीतकर आए थे। दूसरे यदि हम बात करें श्री रवि ठाकुर जी है, जो लाहौल स्पीति से चुन के आए थे, हिमाचल प्रदेश की ये सीट एसटी के लिए रिजर्व रहती है। श्री राजेंद्र राणा काफ़ी दिग्गज नेता है, हमीरपुर जिला की सुजानपुर विधानसभा से चुने गए थे।
श्री इंद्रदत्त लखनपाल हमीरपुर की ही बड़सर विधानसभा से चुने गए थे। श्री चैतन्य शर्मा गगरेट ऊना से चुने गए थे। श्री देवेंद्र कुमार भुट्टो कुटलैहड़ से चुने गए थे। तो ये वो छह लोग थे जिन्होंने अगेंस्ट वोटिंग किया और विधानसभा के अध्यक्ष ने इनकी सदस्यता को निरस्त कर दिया। उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, वहाँ पे दो बार हेयरिंग हो चुकी है, अभी पूरा केस वहाँ पे एग्जामिन में चल रहा है। उसी के बीच में लोकसभा के चुनाव की तिथियां घोषित हो जाती है। और जब देखिए ये सीट से यदि हम बात करें, ऑफिशियली जब इनको निरस्त कर दिया गया है, इनकी विधानसभा से सदस्यता को ख़त्म कर दिया गया है विधानसभा के अध्यक्ष के द्वारा, तो चुनाव आयोग के पास ये रिपोर्ट चली गई है कि हिमाचल प्रदेश में छः विधानसभा की सीटें खाली हो चुकी है। तो इनके ऊपर उपचुनाव जो अभी हिमाचल प्रदेश में भी लोकसभा के चुनाव होंगे एक जून को, तो यहाँ पे देखिए जो उपचुनाव अभी विधानसभा के लिए होने हैं, इसका भी यहाँ पे शेड्यूल जारी कर दिया गया। और ये मुद्दा वर्तमान में सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि जो कांग्रेस के बागी छः के छः विधायक थे, इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया। और जब इस वीडियो को रिकॉर्ड किया जा रहा है तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इन छः के छः विधायकों को टिकट भी दे दिया गया है। आप अपनी स्क्रीन पर इनका एक फ़ोटो भी देख रहे होंगे, ये बीजेपी के फेसबुक के ऑफिशियली पेज से लिया गया है। तो यहाँ पे देखिए छः के छः जो निर्दलीय पहले कांग्रेस के विधायक थे, अब इनकी सदस्यता निरस्त है, सुप्रीम कोर्ट में इनका मैटर भी चल रहा है। छः के छः लोगों को अब उपचुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी के द्वारा टिकट दे दिया गया है। इसी के साथ में अब हम बात करेंगे यहाँ पे निर्दलीय विधायकों की। तो यहाँ आप एक और फोटो देख लीजिएगा, ये फोटो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें देखिए आप हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में जो तीन निर्दलीय विधायक थे, ये उन्हीं का फोटो है जब इन्होंने भी अपनी सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। देखिए इनके ऊपर किसी तरह का कोई प्रेशर नहीं था क्योंकि निर्दलीय थे, किसी के पक्ष में भी वोट कर सकते थे, ना ही इनकी सदस्यता को अभी निरस्त किया गया है हिमाचल प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष के द्वारा। फिर भी इन्होंने देखिए अपनी स्वेच्छा से यहाँ पर इस्तीफा दिया गया है। इन तीन विधायकों के नाम भी आप एक बार मेमोराइज कर लीजिएगा। तीन निर्दलीय विधायक थे, श्री होशियार सिंह, उसके बाद थे श्री के एल ठाकुर और फिर थे श्री आशीष शर्मा। तो यहाँ पे देखिए होशियार सिंह कांगड़ा जिला के देहरा विधानसभा से चुनकर आए हैं, Shri K L Thakur I think Nalagarh से है और आशीष शर्मा भी हमीरपुर जिला की किसी एक सीट से ही चुन करके आते हैं। तो इन तीनों ने देखिए तीन दिन पहले ही इस्तीफा दिया था। बीजेपी हिमाचल प्रदेश के ऑफिशियली पेज पर भी आप देखेंगे तो इनका फोटो यहाँ पे अपलोड किया गया है। अब देखिए इनका इस्तीफा देने के बाद तीन और सीटें हिमाचल प्रदेश में खाली हो चुकी है, लेकिन इन तीन सीटों के खाली होने पर अभी तक भारतीय जनता पार्टी की तरफ से या कोई अन्य, इनके लिए कोई भी टिकट का भी आवंटन नहीं हुआ है। यदि आप इस समय एट प्रेजेंट हिमाचल प्रदेश विधानसभा का स्ट्रक्चर देखेंगे तो इसमें देखिए 25 दिसंबर 2022 को जयराम ठाकुर जी लीडर ऑफ अपोजिशन बने थे और उससे पहले माननीय मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी बने थे। तो इस समय देखिए यदि हम यहाँ पे बात करें तो आईएनसी के पास, जिसे आप इंडियन नेशनल कांग्रेस भी कहते हैं, 34 इनके विधायक एट प्रेजेंट है, गवर्नमेंट रन हो रही है हिमाचल प्रदेश में। यदि अपोजिशन की बात करें, देखिए 25 इनके अपने विधायक हैं जो कि बीजेपी के टिकट पर चुने हुए आए हैं और 9 लोगों की अभी सदस्यता निरस्त है। तो देखिए 1 जून को हिमाचल प्रदेश में वोटिंग होगी और उसके बाद 4 तारीख को फिर रिजल्ट आएगा। उसके बाद ये परिणाम आपको देखने होंगे कि सीट्स किस तरफ जाती है। और हिमाचल प्रदेश विधानसभा की जो ये स्ट्रेंथ है सिक्सटी एट बीजेपी के इसमें पच्चीस है, कांग्रेस के चौंतीस है। तो आगे देखिए जो छः लोग अभी बीजेपी में और शामिल किए गए हैं, तीन निर्दलीय है। तो किस तरह से आगे आने वाले समय में हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में क्या पॉलिटिकल सिनेरियो रहेगा, इसके लिए आपको 4 जून का वेट करना पड़ेगा। ये सारा का सारा जो आपको यहाँ पे ओवरव्यू करवाया गया अपने दिमाग में रखिएगा। आप हिमाचल प्रदेश की किसी परीक्षा के प्रारंभिक परीक्षा की बात करें, मुख्य परीक्षा की बात करें या इंटरव्यू में भी ये सारे के सारे फैक्ट आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश से लोकसभा की सीट्स के बारे में। तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में लोकसभा से चार सीट्स है। ये चार सीट्स कहाँ कहाँ से है? एक हमीरपुर से है, एक शिमला से, जो कि शिमला वाली सीट हमेशा रिजर्व रहती है एससी के लिए। उसके बाद आपकी कांगड़ा से सीट है। कांगड़ा के बाद यदि आप देखेंगे तो फिर मंडी से लोकसभा की सीट्स आती है। राज्यसभा से यदि हम बात करें तो राज्यसभा से तीन सीटें ही है हिमाचल प्रदेश में। आ, तो राज्यसभा की तीन सीटों में देखिए <clears throat> अभी जो एक आपने देखा भी है जिसमें कि हर्षवर्धन महाजन वाला केस भी उस तीसरी सीट के लिए हुआ था। दो सीटें ऑलरेडी पहले से भरी हुई है। तो देखिए हमीरपुर विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी के द्वारा टिकट दिया गया अनुराग ठाकुर जी को, जो कि पूर्व में कैबिनेट मिनिस्टर भी है यूनियन गवर्नमेंट में। शिमला सीट की हम बात करें तो सुरेश कश्यप को यहाँ से फिर से टिकट दिया गया है। इससे पहले भी ये भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर ही विजयी घोषित हुए थे। अभी हाल ही में आप लोग देख रहे होंगे काफ़ी सुर्खियों में है दो जिले, जिसमें से कांगड़ा और मंडी है। कांगड़ा से डॉक्टर राजीव भारद्वाज जी को लोकसभा का टिकट दिया गया है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। और मंडी से देखिए सुश्री कंगना रनौत जो कि एक अभिनेत्री है, मंडी लोकसभा सीट से इन्हें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से टिकट दिया गया। इनका जो मूलतः संबंध है मंडी जिला के भांबला क्षेत्र से है। तो देखिए चारों लोगों के यहाँ पे टिकट फाइनलाइज हो चुके हैं, कांग्रेस पार्टी के टिकट अभी जारी नहीं किए गए हैं। हिमाचल प्रदेश में एक तारीख को ये वोटिंग होगी, जिसमें उपचुनावों के लिए भी वोटिंग होगी और लोकसभा की चार सीट्स के लिए भी वोटिंग होगी। चार तारीख को जब पूरे देश में लोकसभा के चुनाव के परिणाम आएंगे तो हिमाचल प्रदेश में नौ सीटों में जो चुनाव होने प्रस्तावित है, तो नौ सीटों पर अभी आप देखेंगे उसके कैंपेनिंग भी हिमाचल प्रदेश में इसकी शुरू होगी। तो उसके बाद फिर चार तारीख को हिमाचल प्रदेश की पॉलिटिक्स में किस तरह से पॉलिटिकल सिनेरियो आता है उसके लिए आपको वेट करना होगा। ये सारी सरकमस्टांसिस को अच्छे से समझ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से निश्चित तौर पे आप किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको कोई ना कोई प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा। सिंपली आप क्या कीजिएगा, यदि आप हिमाचल प्रदेश में नौकरी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी और कमेंट सेक्शन में भी आपको एक लिंक मिल जाएगा। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आपको क्या करना है, Elite Study Educational ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। जब आप उस ऐप के ऊपर जाएंगे तो बहुत से ऐसे कोर्स Elite Study टीम की तरफ से डिजाइन किए गए हैं जिनको आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के, के माध्यम से यूज़ कीजिएगा। इसमें बहुत सी फ्री अध्ययन सामग्री आपको मिल रही है। जैसे यदि आप हिमाचल प्रदेश के सामान्य ज्ञान के M C M C Q questions को रियल टाइम इवेल्युएशन के साथ अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जो अपना एक वॉलपेपर अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे, इमेज जो आप देख रहे हैं, क्विज टाइम हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान के ऊपर क्लिक कीजिएगा, फ्री के टेस्ट यहाँ पर जाकर के आप अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा हम आपको बता दें कि यहाँ पे बहुत से कोर्स डिस्प्ले किया गया है, जैसे सी टेट की बात करें, आईबीपीएस क्लर्क और हिमाचल प्रदेश में जो कोऑपरेटिव बैंक क्लर्क है, ईयरली करंट अफेयर्स है हिमाचल प्रदेश के है, नेशनल इंटरनेशनल के है, या इसके अलावा यहाँ पे देखिए जो पेपर वन कंपलसरी पेपर है उसके भी यहाँ पे टेस्ट हमारी टीम के द्वारा अपलोड किए गए, आप इनका भी लाभ उठाइएगा। देखिए जब आप सिंपली गूगल प्ले स्टोर में जाएंगे, वहाँ पर टाइप कीजिए Elite Study education, Elite Study team का एजुकेशनल ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद देखिए आपके सामने इस तरह की ऑप्शंस आएगी, ये कोर्सेज आपको वहां पर डिस्प्ले होंगे। तो आपने देखिए कंटेंट के ऊपर जाना है। जब आप कंटेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरह से देखिए आपको दिखेंगे डिफरेंट तरह के कोर्सेज होंगे। तो आप फ्री वाले कोर्सेज के ऊपर क्लिक कीजिएगा। फ्री में आप इन कोर्सेज को अटैम्प्ट कीजिए, फ्री में क्विजेस लगाइए। यदि आपको अच्छा लगता है तो आप आगे जाकर के आप इसका जो अनलॉक की ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करके अनलॉक भी, अन्य अध्ययन सामग्री को आप अनलॉक भी कर सकते हैं। बस देखिए नियमित रूप से आपको पढ़ना है, क्योंकि अभी कुछ समय बाद आपकी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की यात्रा है वो शुरू होने वाली है। हिमाचल प्रदेश में स्कूल लेक्चरर की भर्ती अभी चल रही है, जिसकी दो भर्ती प्रक्रियाएं, हिंदी का आपका सात अप्रैल को और फिजिक्स का ग्यारह अप्रैल को पेपर भी प्रस्तावित है। पेपर वन के लिए भी आप Elite Study टीम का फ्री ऑफ कॉस्ट में मॉक टेस्ट आप इसमें रियल टाइम इवेल्युएशन के माध्यम से लगा सकते हैं। इस तरह से वहाँ पर लिखा हुआ आएगा कंपलसरी पेपर वन, और इसमें देखिए जो वेटनरी ऑफिसर के लिए हिमाचल प्रदेश का पहला पेपर वन एग्जाम भी कनेक्ट हुआ है, उसको भी आप यहाँ पे ज़रूर अटैम्प्ट कीजिएगा, वो भी हमारी टीम के द्वारा यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है। तो नियमित रूप से आप अपनी पढ़ाई को जारी रखिएगा, धीरे धीरे आपको हिमाचल प्रदेश में जो भर्ती प्रक्रिया है सुचारू रूप से देखने को मिलेगी। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.